दोस्तों, अगर हम बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी मार्केट से अलग हटके ग्लोबली मार्केट की बात करते हैं तो S&P 500 यहाँ पर हमें डाउन आता दिख रहा है। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम इंडियन निफ्टी की बात करते हैं, निफ्टी 50 की, जहाँ पर 50 बहुत ही बेहतरीन स्टॉक निफ्टी का इंडेक्स है, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये भी हमें लगातार डाउन आता दिख रहा है। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम बिटकॉइन की प्राइस की बात करते हैं तो बिटकॉइन का प्राइस भी इधर काफ़ी हमें डाउन आता दिख रहा है। तो क्या चल रहा है मार्केट में, इस पर बात करेंगे और यहाँ पर आगे क्या होना है ये लगातार मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ और रोज़ इसी तरीके से अपडेट करता रहूँगा। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Trade for Profit YouTube channel में। मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं S and S and P five hundred index की, तो यहाँ पर मैंने एक चा, एक चार्ट पोस्ट किया था Twitter पर। अगर आप लोगों ने देखा होगा तो वहाँ पर देखा होगा कि इस तरह से मैंने वहाँ पर एक चार्ट को पोस्ट किया था, वीकली चार्ट। तो अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर देखो मैंने कुछ बताने की कोशिश की है, क्योंकि यहाँ पर जो मामला बन रहा है हम देखेंगे तो ये 200 पीरियड का सपोर्ट लेता है और अच्छी खासी रिकवरी दिखाता है। 200 पीरियड का सपोर्ट ले, लेता है और अच्छा खासा ऊपर जाता है। 200 पीरियड का सपोर्ट लिया, अच्छा खासा ऊपर गया। 200 पीरियड का सपोर्ट लिया, अच्छा खासा ऊपर गया। लेकिन यहाँ पर जो रेड कलर की ट्रेंड लाइन आपको देखने को मिल रही है, जब भी ये 200 पीरियड का सपोर्ट लेता है तो ये रेड कलर की ट्रेंड लाइन के आसपास जाता है, लेकिन उसको बीट नहीं कर पाता, उसको तोड़ नहीं पाता है और वहाँ से या उसका थोड़ा सा नीचे से ये नीचे गिर जाता है। तो अभी भी देखो इसने यहाँ पर ये टच किया 200 की, यहाँ पर जो रेड कलर की आपको लाइन देखने को मिल रही है यहाँ पर, और यहाँ से प्राइस नीचे नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर जो मैंने पिक्चर पोस्ट की थी काफ़ी कुछ दिन पहले की थी, तो वहाँ पर अच्छा खासा यहाँ कहीं पर था प्राइस, और अभी हम देखेंगे तो लगातार नीचे हमें आता दिख रहा है। और यहाँ पर इस जोन में सपोर्ट लेकर इस तरह से एक साइडवेज कंडीशन को बनाकर मुझे ऐसा लगता है कि 2024 में ये ऊपर जाएगा। बाकी इतने टाइम में ये इस रेंज के अंदर ट्रेड कर सकता है, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे तो पीछे भी आप देखोगे तो कुछ जब भी 200 पीरियड के पास आता है तो ऊपर जाता है, नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, नीचे आता है, और उसके बाद एक स्पाइक मारता है। तो कहने का मतलब ये है कि ये सारी देखो सारी जितनी मार्केट होती हैं, क्रिप्टो करेंसी, ग्लोब, बाकी निफ्टी और ये अपना जो यूनाइटेड स्टेट की मार्केट है या और जो भी ग्लोबल्स मार्केट हैं, ये सब एक दूसरे पे इम्पैक्ट करती हैं। तो यहाँ पर अगर हम निफ्टी की बात करेंगे तो निफ्टी में भी कुछ यहाँ पर मैंने एनालिसिस करने की कोशिश की है। तो निफ्टी को अगर हम ध्यान से देखेंगे डेली चार्ट पर तो हम देखेंगे कि निफ्टी ऊपर से जो हाई लगा रही है वो नीचे की तरफ लगा रहा है, और यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन को मैंने प्लॉट किया हुआ है। और अगर नीचे हम देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन को मैंने यहाँ पर येलो कलर की प्लॉट किया है, जहाँ पर बार बार निफ्टी का प्राइस सपोर्ट ले रहा है। यानी कि एक कहने का मतलब अगर हम वीकली चार्ट पर इसको एक बार देखते हैं तो एक डिसेंडिंग ट्रायंगल हमें यहाँ पर फॉर्म होता दिख रहा है। तो यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि हम तो क्रिप्टो करेंसी में काम करते हैं हम लोग, और यहाँ पर हम मैं निफ्टी और S&P 500 की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आ, लेकिन हमें सबको समझना होता है, हमें सब तरफ देखना होता है उसके बाद, क्योंकि हमारी भी जो क्रिप्टो करेंसी मार्केट है ये औरों से जुदा नहीं है।
तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, अगर इस डिसेंडिंग ट्रायंगल का ब्रेकडाउन होता है तो नीचे हम चौदह हज़ार तक जा सकते हैं, चौदह हज़ार से साढ़े तेरह हज़ार तक इस सपोर्ट जोन के आसपास हम आ सकते हैं। और एक नेक्स्ट वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आऊँगा, मैं उसको तैयार कर रहा हूँ और बहुत जल्द एक दो दिन के अंदर आपको वीडियो पोस्ट कर दूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे एनालिसिस अगर अच्छे लगते हो तो लाइक ज़रूर किया करो और जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें। यहाँ पर हम बात करते हैं BTC की, तो BTC का छब्बीस हज़ार जाएगा, सॉरी BTC का बीस हज़ार जाएगा या BTC पैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार की जाएगा, यहाँ पर इस पर बात होगी। ध्यान से देखना, वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा, एक शॉर्ट से अपडेट देने की कोशिश करूँगा, एक सिनेरियो समझाने की कोशिश करूँगा कि कुछ इस तरह से सिक्सटी नाइन थाउजेंड का हाई लगाने के बाद बिटकॉइन का प्राइस कुछ इस तरह की एक बियर फ्लैग के अंदर गया। वहाँ पर भी मैंने काफ़ी बार बोला था कि ये बियर फ्लैग है और बियर फ्लैग का ब्रेकडाउन नीचे हो सकता है, लेकिन प्राइस के अंदर काफ़ी दिन फंसा तो वहाँ पर लोग आपको अपडेट करने लगे कि यहाँ पर ये प्राइस ऊपर जा सकता है, यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगी। लेकिन मुझे यहाँ पर नहीं लग रहा था क्योंकि इतना बड़ा डाउनफॉल होने के बाद इस तरह की कंडीशन को बेयर फ्लैग ही बोलते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो 200 पीरियड के नीचे हम ट्रेड कर रहे थे और वो भी डेथ क्रॉस के साथ। यहाँ पर एक डेथ क्रॉस आप देख सकते हो कि 200 पीरियड के नीचे जब 50 पीरियड का मूविंग एवरेज आ जाता है तो उसको बोलते हैं डेथ क्रॉस। तो यहाँ पर सिम्टम बेरिश थे, आपने देखा कि यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ और अच्छा खासा प्राइस यहाँ से जैसे ही इस रेंज के बाहर निकला प्राइस में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये जो ग्रीन लाइन है इसके ऊपर जो ऊपर दो लाइंस लगी दिख रही हैं, मैं उसके ऊपर इसका थोड़ा गेज मोटा कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इस जोन के अंदर प्राइस यहाँ पर लगातार इसको आया यहाँ पर गिर के और इसको तोड़ने की कोशिश की, छब्बीस हज़ार सात सौ तक गया, लेकिन अगर यहाँ पर हम देखेंगे तो क्लोजिंग उसके अंदर हुई। अब यहाँ पर कंडीशन क्या बन रही है, अब यहाँ पर कंडीशन ये बन रही है, अगर हम इसको देखते हैं थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पर यानी वन आवर के चार्ट पर, तो देखो कल के दिन कल के दिन जो मैंने अपडेट की थी तो प्राइस यहाँ कहीं पर था और मैंने बोला था कि प्राइस इस बॉटम पर जा सकता है, इस जोन पर। आप देख सकते हो एग्जैक्ट उस पर ही आकर बाउंस बैक होने की कोशिश कर रहा है। देखो ये जो जोन एरिया दिख रहा है, यानी कि ये जो एक जोन एरिया दिख रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है बिटकॉइन का। अगर डेली चार्ट पर देखो, मैं बार बार याद इसलिए दिला रहा हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन बिल्कुल ना हो। आप यहाँ पर देखोगे तो देखो ये एक सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट लिया बिटकॉइन का प्राइस ऊपर गया 65,000 तक, यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस ने सपोर्ट लिया ऊपर गया 69,000 तक। अभी तीसरी बार यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर कुछ नाटकीय घटना घटनाक्रम यहाँ पर चल देखने को हमें मिल रहा है। तो हमें आगे क्या करना है, देखो जब तक के यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि कंक्लूजन अगर बात करेंगे वीडियो का तो निचोड़ ये है कि अगर हम बात करेंगे कि हम थर्टी थाउजेंड और ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का जो सपोर्ट एरिया है, जहाँ पर ये मार्किंग मैंने की थी इस जगह पर, ये ग्रीन लाइन से ऊपर जो सपोर्ट एरिया है, अगर इसको ब्रेक करता है, यहाँ पर बात समझना, अगर इसको ब्रेक करता है तो प्राइस हमें छब्बीस हज़ार सात सौ वापस देखने को मिलेगा। उसके बाद हमारे पास जो दूसरा सपोर्ट होना चाहिए वो होना चाहिए लगभग बाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास। मुझे ऐसा लगता है कि बाईस हज़ार तक मार्केट, बाईस हज़ार, देखो ये ये लाइन तक प्राइस आना चाहिए, बाईस हज़ार पाँच सौ के लगभग यहाँ पर हमें देखने को मिलना चाहिए। अगर ये एरिया ब्रेक होता है, कौन सा एरिया मैं फिर बता देता हूँ कि ये देखो, ये जो एक दो लाइन का जो सपोर्ट लगा हुआ है, ये एरिया जहाँ पर प्राइस अभी सपोर्ट ले रहा है। लेकिन वहीं पर अगर हम देखेंगे ग्लोबली मार्केट डाउन आ रही है तो Dxy इंडेक्स क्या कर रहा है, Dxy इंडेक्स एक टॉप पर खड़ा है। देखो ये रेजिस्टेंस एरिया मैंने काफ़ी बार आपको दिखाया और यहाँ पर एक बेयरिश डाइवर्जन क्रिएट हुआ है डेली चार्ट पर। ये बिटकॉइन के लिए एक ऐसा सिम्टम हो सकता है कि जो बुलिश बोला जा सकता है। यहाँ पर आप देखो कि यहाँ पर Dxy इंडेक्स में रेजिस्टेंस एरिया पर एक डाइवर्जन क्रिएट हुआ जिसको बोलते हैं बेयरिश। वहीं पर अगर हम बीटीसी को, और ये आप एक चीज़ और देखो, यहाँ पर मैं बार इससे पहले भी ये चीज़ मैंने बताई है, Dxy इंडेक्स एक रेजिस्टेंस एरिया पर ट्रेड कर रहा है, वहीं पर बीटीसी एक सपोर्ट एरिया पर ट्रेड कर रहा है। अब काफ़ी लोग मुझसे यहाँ पर पूछ रहे हैं कि सर यहाँ पर बाइंग बने कि देखो सपोर्ट एरिया पर है, थोड़ी बहुत तो बाइंग बन सकती है, लेकिन आपको अपनी कैपिटल को चार से पाँच पार्ट में डिवाइड करना है। आपके पास सौ डॉलर हैं, आपको पाँच पार्ट में डिवाइड कर लिए, बीस डॉलर से यहाँ पर हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बाकी हम रखना होगा क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पर ग्लोबल मार्केट्स का हाल है उस तरीके से यहाँ पर मामला और भी गंभीर हो सकता है। तो यहाँ पर ये बिटकॉइन ये सपोर्ट ब्रेक कर सकता है। अभी अगर हमने एक वन आवर के चार्ट पर क्या देखा था, बिटकॉइन का प्राइस ये छब्बीस हज़ार सात सौ का लो लगाने के बाद लगातार एक साइडवेज कंडीशन में। अब बिटकॉइन के प्राइस को फ्लो कब मिलेगा, यहाँ पर ऑनेस्टली अपडेट कर रहा हूँ, कुछ घुमा फिरा कर नहीं बताऊंगा। सिंपल सा है, एक रेंज के अंदर फंस गया है वन आवर या फोर आवर्स के चार्ट पर। तो यहाँ से हम देखेंगे तो जब या तो ये नीचे की साइड ब्रेक करे तो एक फ्लो मिलेगा मार्केट को कुछ इस तरह का। जब यहाँ से हम गिर के आए थे, जैसे कि डेली चार्ट पर जो बियर फ्लैग बना हुआ था, अगर हम देखेंगे तो हम कुछ इस तरह से यहाँ से गिर कर आए थे, ये बेयर फ्लैग बना था, यहाँ से गिरावट हुई और प्राइस चला गया एक रेंज में और रेंज का ब्रेकडाउन हुआ तो एक बड़ी गिरावट हुई, यानी मार्केट को एक फ्लो मिला। हमें समझ में आया कि मार्केट में एक तेज़ी से डाउन ट्रेंड मूवमेंट हो रहा है। वहीं पर अगर हम इसको देखते हैं, यहाँ पर हम इसको हटा लेते हैं और वन आवर के चार्ट पर भी देखो मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अभी हम किस रेंज में फंसे हुए हैं, देखो ऊपर नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, नी, नीचे ऊपर, इस तरीके से एक रेंज में, एक हॉरिजॉन्टल रेंज। और हॉरिजॉन्टल रेंज ऐसी होती है जहाँ पर कुछ भी कहना मुश्किल होता है, क्योंकि वहाँ पर बुल और बियर दोनों इक्वल होते हैं। आई बात समझ में? जब देखो इस तरीके की, जैसे कि इस तरीके से मार्केट गिर के आई और ये रेंज ऊपर की तरफ ऐसे बनती तो ये बोला जा सकता था कि बियर फ्लैग है, लेकिन ये बियर फ्लैग नहीं है, ये रेक्टेंगल बॉक्स के अंदर प्राइस फंसा है जो कि साइडवेज कंडीशन को दर्शाता है। अगर ये नीचे के साइड ब्रेकडाउन कर जाता है तो हम 26,700 तक जा सकते हैं, हम 22,500 तक जा सकते हैं। और अगर ये ऊपर के साइड ब्रेक करता है तो फिर हमारे पास जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए लगभग 36,000 का। ठीक है, यहाँ पर आप समझ सकते हो जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की, क्योंकि यहाँ पर अगर ऑनेस्टली बोलेंगे, कोई ये बोल दे कि मैं बता दूंगा कि बिटकॉइन का प्राइस किधर जा सकता है, तो ये नामुमकिन सी बात है। हाँ, Dxy index में जिस तरीके से बेयरिश डाइवर्जन क्रिएट हो रहा है, ये बिटकॉइन के प्राइस के लिए अच्छा है, क्योंकि अगर हम डेली चार्ट पर बिटकॉइन के प्राइस को देखेंगे तो देखो यहाँ पर अगर हम आरएसआई को प्लॉट करते हैं तो कोई ऐसा डाइवर्जन अगर यहाँ पर हम देखो, ये <clears throat> जब यहाँ पर आप देखो लाइन चार्ट पर तो एक डाइवर्जन समझ में आ सकता है, इसको मैं पहले भी अपडेट कर चुका हूँ। तो फिलहाल यहाँ पर बुलिश डाइवर्जन हल्का फुल्का क्रिएट होता दिख रहा है बिटकॉइन के चार्ट पर डेली इस जोन पर। ठीक है, तो अगर यहाँ पर इस मतलब ये जो मैंने रेंज दिखाई है आपको, इस रेंज का अब यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से सुनना, बिल्कुल यहाँ पर वीडियो ख़त्म करूँगा। इस रेंज के नीचे प्राइस आए या इस रेंज को तोड़कर ऊपर जाए तो यहाँ पर हमें समझ में आएगा। नीचे हम जाते हैं तो 26,700 लेकर 22,500 तक जा सकते हैं, और ऊपर अगर हम जाते हैं तो हम 36,000 के बीच में 34,000 33,000 पर रेजिस्टेंस ले सकते हैं। तो आई बात समझ में? तो ये बिल्कुल सिंपल सी अपडेट है। देखो वन आवर का चार्ट है, ये चीज़ होगी तो मेरे ख्याल से अगले हफ्ते तक ये चीज़ हो जानी चाहिए। आज वैसे भी देखो सैटरडे संडे मार्केट थोड़ा सा साइडवेज होती है, और यहाँ तो मार्केट अगर हम देखेंगे तो लगभग 12 मई के बाद से साइडवेज ही चल रही है, यानी कि 9 दिन से एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है बिटकॉइन का प्राइस। ऊपर जाता है तो नीचे आ जाता है, नीचे आता है तो ऊपर चला जाता है। तो यहाँ पर अपनी नज़र बनाकर रखो इस रेंज के ऊपर, और आगे जो भी मार्केट की अपडेट होगी वो लगातार आपके साथ शेयर मैं करता रहूँगा। तो चलो दोस्तों, मुझको इजाज़त दो, नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ। जो लोग नए हैं, चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। जय हिंद, जय भारत।